दिलीब घोष के बर्मुडा वाले जिसका बहुत देर से इंतजार है संजाशर्माजी को वो खबर में आपको बता देता हूँ बर्मुडा वाले बयान पर बवाल हो गया है PMC ने कहा है विकृत मानसिक्ता के लोग है ये दिलीब घोष ने ममता की साडी को संस्कृती से जोड़ा घोष की सफाई कई लोगों ने सवाल उठाए तो मैंने ये कह दिया ममता की चोट को लेकर दिलीब ने दिया था बयान साडी की जगे बर्मुडा पहने तो पैर और साफ दिखेगा प्लास्टर और बढ़िया दिखेगा और उससे वो संवेद्रा के वोटा और ज्यादा ले सकती जोई नहीं मैंने तो आपसे सवाल पूछा भी नहीं जोई आप कैसे शुरू हो गए अब मैंने सवाल पूछा है आपसे ये क्या है जोई चौधरी कभी आपका पैर टूटा है गया तो आपको डॉक्टर नहीं बोला होगा ना कि पैर को थोड़ा उंचाई में रखिए सर्कूलेशन के लिए सारी तो सारी जो पहनता ना पैंसर और पाइजामा और सारी मैं सर अंतर होता है नहीं मैं यह कह रहा हूं मैं क्या पहनूंगा या कोई क्या पहनेगा यह तो नहीं कहना चाहिए ना इसको लेकर तो आपके एक सीम अभी अभी ताजा ताजा हाथ जला कर चुके हैं लेकिन मैं आप से यह पूछना चाही हूँ कि अगर किसी को पैर ऊपर रखना पड़ता जिसमें प्लस्टर बंधा हुआ है और उसके वो प्लस्टर नुमाया होता है तो उसको half end पहन लेना चाहिए बर्मुडा पहन लेना चाहिए क्या पहनना चाहिए यह क्यों बताने लगते हैं आप लोग अगर वो पाउं दिखा तो आपके प्रॉस्पेक्ट्स पर वो पाउं कहीं जाकर लग सकता है यह डर है ना आपको इकदम डर है उन्होंने तो वही कर रहा है दीदी ने तो वही कर रही है कि अपनी पाउं दिखा ने बहुत अच्छे समझ दीजिए आप क्या कह रहे हैं मैं इसको दोहराओंगा जो आप कह रहे हैं आपने का बिल्कुल डर है आपको यह डर है कि उनको वोट चले जाएंगे प्लास्टर अगर उनको ऊपर रखना पड़ रहा है और साडी से बाहर निकला हुआ प्लास्टर दिखाई दे रहा है तो उसमें आपको डर क्या है परवाह देश की सोमवार से शुक्रवार रात दस बजे टीवी 9 भारत वर्ष पर